गेहूं में आने वाले त्योहारी सीजन में तेजी रहेगी या मंदी, आइए एक नजर डालते हैं। पिछले एक सप्ताह के दौरान गेहूं की कीमतों में 4% की तेजी दर्ज की गई है, जबकि पिछले साल के मुकाबले गेहूं की कीमतें 22% तक बढ़ चुकी हैं। देश की विभिन्न मंडियों में गेहूं का भाव 2300 से 2500 रुपये प्रति क्विंटल के बीच देखने को मिला है। वहीं दक्षिण भारत की मंडियों में गेहूं के भाव 3200 से 3500 रुपये प्रति क्विंटल है और उधर गेहूं का आटा 35 से 36 रुपये किलो के हिसाब से मार्केट में बिक रहा है। गेहूं की कीमतों में वृद्धि के बाद अब किसानों के मन में ये सवाल है कि आगामी त्योहारी सीजन में क्या गेहूं के दाम बढ़ेंगे और बढ़ेंगे तो कितने बढ़ेंगे। लेकिन शायद अब इसका जवाब नहीं होगा, क्योंकि केंद्र सरकार ने खाद्य महंगाई पर लगाम लगाने के लिए गुरुवार को गेहूं के आटे के निर्यात पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। जानकारों का कहना है कि सरकार के इस कदम से गेहूं के आटे की बढ़ती कीमतों पर अंकुश लगाने में मदद मिलेगी। आपको बता दें कि इससे पहले भी कीमतों को काबू में करने के लिए सरकार ने मई महीने में खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए केंद्र सरकार ने गेहूं के निर्यात पर रोक लगाई थी। दरअसल पिछले साल के मुकाबले इस साल गेहूं के दाम शुरू से ही तेज बने हुए हैं। गेहूं की कीमतों में तेजी के पीछे दो प्रमुख कारण हैं। पहला, रूस और यूक्रेन युद्ध और दूसरा, देश में गेहूं का कमजोर उत्पादन। यहां आपको बता दें कि रूस और यूक्रेन विश्व के सबसे बड़े निर्यातक देश हैं। इन दोनों देशों में युद्ध के कारण विश्व में खाद्यान्न संकट बढ़ गया है। कई देशों ने भारत से गेहूं मंगाया है और जिसके कारण देश में गेहूं की कीमतों में वृद्धि देखने को मिली। वहीं देश में इस साल उत्पादन और क्वालिटी के मामले में गेहूं की फसल काफी कमजोर रही। समय से पहले तेज गर्मी के कारण फसल कटाई के समय गेहूं का दाना सिकुड़ गया और गेहूं का उत्पादन कम हुआ और क्वालिटी भी कमजोर रही। इस कारण से गेहूं का भाव अप्रैल 2022 से ही न्यूनतम समर्थन मूल्य से काफी ऊंचा रहा। इसका नतीजा ये हुआ कि सरकारी खरीद कम हुई और कुल सरकारी खरीद 189 लाख टन पर सिमट कर रह गई। देश में गेहूं की कमी न हो और पर्याप्त स्टॉक रहे, इसके लिए केंद्र सरकार ने मई 2022 में गेहूं के निर्यात पर रोक लगा दी, क्योंकि इस दौरान रूस और यूक्रेन युद्ध के कारण कई देशों ने भारत से गेहूं खरीदने की इच्छा जताई थी, जो अब तक रूस और यूक्रेन से ही गेहूं खरीदते थे। सीमित मात्रा में निर्यात करने से गेहूं के दाम एकाएक बढ़ गए। सरकार का कहना है कि देश के पास अपनी घरेलू जरूरतों के साथ साथ जनता की जरूरतों को पूरा करने के लिए फिलहाल के लिए स्टॉक पर्याप्त है।
वहीं देखा जाए तो देश में 10 सितंबर से त्योहारी सीजन शुरू हो जाएगा। नवरात्रा, दशहरा, दीपावली, छठ पूजा, क्रिसमस और शादी समारोहों का दौर रहेगा। इस दौरान उपभोक्ता वस्तुओं की खपत बढ़ जाएगी। ऐसे में गेहूं की मांग बढ़ना भी लाजमी है। Mandi विशेषज्ञों का कहना है कि मांग और सप्लाई के बीच असमानता के कारण देश में गेहूं की कीमतें बढ़ रही हैं। देश में नया गेहूं अप्रैल 2023 में आएगा। इसमें अभी 7 माह का समय है। अभी देश में मानसून का सीजन चल रहा है। देश के कई भागों में अपर्याप्त बारिश हुई है। मानसून के फाइनल आंकड़े आने के बाद देश में बारिश की स्थिति का पता चलेगा। वहीं रबी सीजन में गेहूं की बुआई अक्टूबर नवंबर में शुरू होगी। केंद्र सरकार की मुफ्त गेहूं योजना भी गेहूं की कीमतों का भविष्य तय करेगी। इस योजना में किसी भी तरह का अगर कोई बदलाव होता है तो उसका सीधा असर गेहूं की कीमतों पर आता हुआ दिखाई दे सकता है। यहाँ आपको बता दें कि कोरोना काल के कारण पिछले 2 साल से केंद्र सरकार देश के करीब 80 करोड़ जरूरतमंद लोगों को मुफ्त अनाज का वितरण कर रही है। इसके चलते सरकार के पास अनाज के बफर स्टॉक में कमी आई है। उधर बाजार विशेषज्ञों का कहना है कि सरकार धीरे धीरे मूल्य नियंत्रण के अन्य साधनों जैसे कि आयात शुल्क में कमी और स्वैच्छिक स्टॉक प्रकटीकरण आदि का उपयोग कर सकती है। हालांकि घरेलू थोक गेहूं की कीमतें वैश्विक कीमतों से कम हैं। आयात शुल्क में कमी भी इसे एक व्यवहार्य विकल्प बनाने के लिए आवश्यक होगी। ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि सरकार के इस कदम से तो फिलहाल गेहूं की कीमतें थमती हुई दिखाई दे सकती हैं। Bureau report, Market Times TV.